नमस्कार साथियों, भारतीय रेल का हमारे जीवन पे, हमारी अर्थव्यवस्था पर एक बहुत बड़ा गहरा प्रभाव है और इसी कारण से 2017 के पूर्व हम रेल बजट को एक सेपरेट बजट के रूप में संसद में पेश भी करते थे और संसद से पास भी करवाते थे। 2017 में रेल बजट का विलय आम बजट में कर दिया गया। आज उसका ऑब्जेक्टिव समझ में आ रहा है देश को कि ऐसा क्यों किया गया। उसका करने का कारण ये था कि सरकार की मंशा रेलवे का निजीकरण करने की थी। आज उसी संदर्भ में मैं अपने 3 पॉइंट सरकार से पूछना चाहता हूं, अपने 3 सवालों का उत्तर जानना चाहता हूं। मेरा पहला सवाल है कि ऑपरेटिंग रेशियो का अर्थ है कि 100 रुपए के इनकम पर रेलवे का खर्चा कितना है, जो 2013-14 पे 87.8 था, वो आज बढ़ के 120 क्यों हो गया? क्यों ये ऑपरेटिंग रेशियो में वृद्धि हुई? क्या सरकार इसका जवाब दे सकती है? मेरा दूसरा प्रश्न ये है कि देश में टोटल 68,000 किलोमीटर का रेलवे नेटवर्क है और उस 68,000 किलोमीटर के 50% में देश की 96% ट्रेनें goods as well as passenger उस पर दौड़ती है और उसी नेटवर्क पर ये 151 निजी ट्रेनें भी दौड़ेगी। तो उससे होगा क्या कि जो निजी ट्रेनें हैं उनको प्रायोरिटी दी जाएगी और जो भारतीय रेलवे की ट्रेनें हैं जिसमें आप, हम और हम जैसे करोड़ों लोग सफर करेंगे, वो स्टेशनों पे खड़ी हुई आपको मिलेगी। और नंबर तीसरा मेरा सवाल है और बहुत महत्वपूर्ण सवाल है कि जहां पर आज महत्वपूर्ण स्टेशन है जैसे पटना हो, रांची हो, जयपुर हो, टाटा नगर हो, ये स्टेशन भारत के करदाताओं के पैसों से उसका निर्माण हुआ है। भारत के किसानों ने जो रेलवे ट्रैक है वो जमीन मुफ्त में रेलवे को दी थी। अगर सरकार निजी ट्रेनें चलाना भी चाहती है तो निजी स्टेशन भी बना ले और निजी ट्रैक भी लगा ले। ये करदाताओं के पैसों के ट्रैक पर निजी ट्रेनें चलाने पर आमादा क्यों है? देश आपसे ये 3 सवालों का जवाब चाहता है। बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। चाहे कोई ब्रेकिंग न्यूज हो या कोरोना वायरस से जुड़ी कोई भी अपडेट, पॉलिटिक्स हो या आपकी जेब से जुड़ी कोई खबर, इलेक्शन की कोई न्यूज हो, कोई कंट्रोवर्सी हो या फिर कोई वायरल वीडियो, सब कुछ मिलेगा News24 पर। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24।